तो काफ़ी साल पहले, लगभग पाँच सौ छह सौ साल पहले, प्राचीन मायापुर नवद्वीप वेस्ट बंगाल में नरहरि धाम जो आश्रम सभी ने सुना होगा और उस धाम को कैसे एक सुंदर एक प्रतीक के रूप में जाके नवद्वीप में प्रतिष्ठित किया गया। वहाँ का समलदास महाराज से बात करते हुए जरूर ये बात को पता चला। और काउंटर में जब भी प्रवेश करते ही प्रवेश द्वार के लिए आपको हर व्यक्ति को तीस रुपये का टिकट संग्रह करना जरूरत पड़ते है। हर व्यक्ति को तीस रुपया का टिकट लेकर एंट्री या प्रवेश पथ होते अंदर में धीरे धीरे आप प्रवेश करेंगे तो साथ ही वह सीढ़िया को पकड़कर साथ ही पानी की फुहारा से बहुत सुंदर डिजाइन और कारुकला से यहाँ पर सजा के रखे हैं। साथ ही वहाँ प्रवेश करने के लिए एक गुफा की द्वारा से आप अंदर की ओर घुस सकते हैं। गुफा भी बहुत ही सुंदर तरीका और सजावट से बनाया ताकि दर्शकों को देखने में भक्ति और श्रद्धालुओं की भाव को भी जागृत कर सके। इस धाम की मुख्यतः आकर्षित करने वाली है नवद्वीप धाम में, जो कि साठ फुट यानी साठ फुट ऊंचाई की एक श्री श्री कृष्ण चैतन्य महाप्रभु की प्रतिमा जो फाइबर से बना हुआ है। धीरे धीरे मैं गुफा की तरफ छः या सात फुट ऊंचाई की चौड़ाई में जो रखे हैं, इसमें बहुत कारुकार्य और हस्तशिल्पों की एक प्रयोग द्वारा से बनाया गया एक गुफा है, जिसमें धीरे धीरे आप आसानी से प्रवेश कर सकते हैं। इस धाम को और भी अंदर की तरफ जब गुफा की तरफ धीरे धीरे प्रवेश करेंगे, जरूर सामने को कुछ बागीचा या गार्डन में बहुत ही सुंदर श्री कृष्ण चैतन्य महाप्रभु की और कृष्ण और श्री रामचंद्र की हर ऐतिहासिक कुछ घटना और परिस्थिति और श्री कृष्ण की जैवनिक जो बाल्यकाल की कहानी से लेकर सभी तथ्यों से कुछ परिस्फुट करने के लिए यहाँ रखे हैं। नरहरि श्री कृष्ण चैतन्य महाप्रभु की वहाँ की जो बागीचा है वहाँ पर कृष्ण लीला, कृष्ण की रंगलीला, साथ ही सखी और अपना साथी को लेकर जैवनिक में जो सांसारिक में कैसे प्रतिपन्न हुआ और साथ ही शांति को लाने के लिए, धर्म को प्रचार करने के लिए, धर्म के साथ जाके उसको कथा प्रवचन और पंथ को अपनाए कर देश में, राज्यों में, हर स्थलों पर इस शांति प्रवचन के साथ जाके Gauranga Mahaprabhu या श्री श्री चैतन्य महाप्रभु की एक विश्वास के रूप में जाके पृथ्वी में इस धरती में आवर्तित हुई हैं। और साथ ही और आ, ये सारे जो कहानी के कुछ प्रलोभन में संसार, समाज और आ, सारे जो आ, इस धरती की एक मानविक रूप में जो भक्ति, आध्यात्मिक और भजन कीर्तन सभी के साथ मिले हुए कुछ ना कुछ कहानी से जुड़े हुए बागीचा में है। जरूर हर सुंदर प्रदर्शन और हर लीला भक्ति की जो एक अवतार के रूप में वहाँ पर सजा के रखा है। हर भक्ता भक्तालु और श्रद्धालु जब भी यहाँ पर प्रवेश करते हैं, आंखों दृष्टि आकर्षित करने वाले हर बगीचाओं में इस मूर्तियों से प्रभावित हो जाते हैं। साथ ही और भी आकर्षित करने के लिए और इस धाम को अच्छी तरीके से श्री श्री Gauranga Mahaprabhu की जीवनी लेकर सारी जो अपना क्रियाकलाप में जो सारे कहानियाँ नवद्वीप धाम और हर विश्व में प्रचार में जुड़े हैं, उसका एक वैकल्पिक रूप में साठ फुट ऊंचे की एक फाइबर से बनाए गए प्रतिमा या मूर्ति जो है बहुत ही आकर्षित करने वाले हैं। जरूर पीछे से आप उस बैकग्राउंड की में इसी से ले रहा था कि जो सारे आपको दिखाई दे रहे साठ फुट ऊंचे की श्री श्री Gauranga Mahaprabhu की जो मूर्तियां हैं। फ्रंट की ओर धीरे धीरे जब भी प्रवेश करेंगे, यहाँ पर कुछ सारे आ, श्री कृष्ण की लीला, श्री कृष्ण की आ, हर परिक्रमा की विशेषताओं को एक म्यूजियम के रूप में रखा गया है। यहाँ का रहने के लिए बहुत अच्छे अच्छा साधन के साथ जाके आप रह सकते हो। ए सी या नॉन ए सी की रूप में अगर हज़ार या डेढ़ हज़ार के रुपया में आप आसानी से धाम में रहकर नवद्वीप धाम की सारे आश्रम को भी घूम सकते हैं और परिवार में शांति, सुख, भक्ति और श्रद्धा के साथ जाके कुछ दिन बिताना चाहते हैं, जरूर इस धाम में भी परिदर्शन करें और रहे आसानी से सामने। और धीरे धीरे जब म्यूजियम में प्रवेश करेंगे, म्यूजियम के अंदर बहुत ही सुंदर आसानी से जो श्री कृष्ण और भगवान की जो अवतार है, कैसे हर वक्त हर दुनिया में जाके एक अवतार के रूप में आए हैं और हमारी धरती को, हमारी पृथ्वी को कैसे एक शांति, भक्ति और आदर्शों के साथ जाके आदमी की रूप में, एक नरों के रूप में जाके आए हैं, दिखाने के लिए म्यूजियम में बहुत ही सुंदर आसानी से देखा गया है। हर श्रद्धालु, हर व्यक्ति, हर अपना प्रेम भक्ति के साथ वहाँ पर श्रद्धा ज्ञापन करते हैं। साथ ही हम भी वहाँ पर प्रवेश करती ऐसे एक श्री कृष्ण की लीला और श्री श्री चैतन्य महाप्रभु की मूर्तियों में दर्शन कर कर मैं भी विमुख हो गए थे। सारी यहाँ का जो दृश्य है आपको जरूर आकर्षित करने वाला है। आसानी से यहाँ का महाप्रसादम लंच की अगर बात करें सौ रुपये और डिनर की अगर बात करें पचास रुपये और प्रातः रास यानी कि प्रातःकाल के जो नाश्ता है को लेने के लिए चालीस रुपये है। सबसे पहले प्रसादों को भगवान की चरणों में अर्पित किया जाता है। भगवान ग्रहण करने के साथ ही सभी भक्ता भक्तालु श्रद्धा प्रेमियों को प्रसाद के रूप में जाके वितरण किया जाता है। वो सारे प्रसादम बहुत ही स्वादिष्ट होता है। यहाँ का देखने के जरूर आप भी प्रदर्शन कर।